तुम भारतीय कंटेंट से क्या उम्मीद कर सकते हो? मेरे ख्याल से ज्यादातर दो ही चीजों की उम्मीद कर सकते हो, या तो एक प्रोपोगंडा या दूसरी चीज वाहियतपना। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करूंगा Pati Patni Aur Panga Web Series के बारे में, जिसे MX Player पर रिलीज किया गया। टोटल इसके अंदर छह एपिसोड है और ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, मतलब आपको कोई पैसा नहीं देना पड़ेगा। करीबन करीबन मतलब कि ये दो से मतलब दो से कुछ दो घंटे दस मिनट की ये पूरी वेब सीरीज है। इस सीरीज को डायरेक्ट किया है अभीर सेन गुप्ता ने। इसके अंदर कास्ट है Adah Sharma, Naveen Kasturia, Hiten Tejwani और बाकी अन्य कलाकार। अब इसकी कहानी पर आ जाते हैं जो बहुत यूनिक सी है। जब इसका ट्रेलर आपने, अब I hope so आप लोगों ने इसका ट्रेलर देखा हो, नहीं देखा तो कोई बात नहीं, मैं हूं, मैं मैं आप लोगों को समझाता हूं। मतलब पूरी की पूरी ट्रेलर के अंदर पूरी कहानी बताई गई है। एक लड़का होता है Romanchak अरोड़ा, तो वो Romanchak अरोड़ा किसी लड़की से, Shivani Shivani नाम की एक लड़की से उसे प्यार हो जाता है और उसे शादी कर लेता है। शादी के बाद उसे यह पता चलता है कि जो लड़की है वो पहले जो लड़का थी और एक ऑपरेशन सेक्स चेंज के बाद एक जो ऑपरेशन हुआ तो ये एक लड़की बन गई। अब उसके साथ वो नहीं रहना चाहता, उसके अंदर अब लड़की के अंदर उसको लड़का नजर आने लग गया। तो वो एक डाइवोर्स नहीं, क्या मतलब डाइवोर्स ही चाहते हैं उस लड़की से, Shivani लड़की से वो डाइवोर्स लेना चाहते हैं। और इसी को लेकर ये कहानी जो है वो मतलब ये वेब सीरीज बनाई गई है। मैंने जब ये ट्रेलर देखा तो मैं सच में बहुत ज्यादा एक्साइटेड हुआ था कि एटलीस्ट कुछ यूनिक, कुछ अलग देखने को मिलेगा, एक अच्छा देखने को मिलेगा, अच्छी कॉमेडी देखने को मिलेगी। बट नहीं यार, इन्होंने तो बस एक नया कॉन्सेप्ट देख मतलब उसी को खोजने में अपनी सारी ताकत लगा दी, बाकी तो इन्होंने इस पूरी वेब सीरीज के अंदर हगाई है। अब एक सीन अगर मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूं, मतलब मैं यही कहूंगा कि यार हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है कि इसके अंदर वेब सीरीज के अंदर जैसे ये दिखाया गया कि ये जो औरतों को आगे लाने की बात करते हैं, मतलब उनको आगे लाने, उनको सक्सेस लाना चाहते हैं कि औरतों की लाइफ मतलब उनको भी सक्सेस मिले, उनका हक को उनको से छीने ना, तो एक तरफ ये बात करते हैं, दूसरी तरफ उनको एक ऑब्जेक्टिव के तरीके से यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल जैसे इसमें एक सीन दिखाया गया था कि Romanchak अरोड़ा जो Shivani को कहता है कि हाँ जो ये समाज है वो लड़कियों को बहुत गलत नजर से देखता है, उनको आगे नहीं आने देना चाहता। अगर लड़की आगे आएगी, काम करेगी तो पुरुष, भारतीय पुरुष की जो है वो ईगो जो वो हर्ट हो जाएगी, इसलिए उसे आगे नहीं आने देना चाहते। इसलिए Romanchak अरोड़ा को डर लगता है कि हाँ यार कहीं लड़कियां ये सब चीजें झेल ना पाए और वो आगे ही ना आए, घर से निकलना बंद कर दे। बहुत उसको ऐसा रिग्रेट सा दिखाया गया। और वही सेम टाइम पे ये इंसान इस लड़की को अपने घर पे ले जाकर इसके साथ संभोग करना चाहता है। मतलब कसम से यार, तुम पहले अपनी आइडियोलॉजी को सुधारो, तुम क्या बताना चाहते हो, और तुम पहले तो खुद को देखो यार, क्या तुमने दिखाने की कोशिश की है, तुम क्या जस्टिफाई करने की कोशिश करना चाहते हो। केवल ये एक सीन में ही नहीं रुके हैं, पूरी की पूरी सीरीज, ये दो घंटे दस मिनट की पूरी की पूरी सीरीज के अंदर अपनी घटिया आइडियोलॉजी, घटिया तरीके की घटिया सोच इन्होंने परोसी है। मतलब एक वुमन को ऑब्जेक्टिव के तरीके इन्होंने खुद यूज किया, उनको शील्ड बना के इन्होंने खुद यूज किया, और दूसरों को समाज मतलब कि समाज को ये मैसेज देना चाहते हैं, भाई साहब ये एक भारतीय समाज ऐसा है कि ये औरतों को आगे नहीं आने देना चाहता, इनकी सोच ऐसी है वैसी है। मतलब मैंने कहा ना, तुम भारतीय कंटेंट से क्या उम्मीद कर सकते हो? दो ही चीजों की, या तो प्रोपेगेंडा, दूसरी वाहियातपना। इसके अंदर दोनों ही है। मैं सीरियसली कह रहा हूं कि जब मैंने ये एक नया कॉन्सेप्ट देखा था, मुझे लगा कि यार हाँ, एक लाइट कॉमेडी के साथ बहुत अच्छी एक वेब सीरीज हमें देखने को मिल जाएगी, लेकिन नहीं यार, घटिया स्क्रिप्टिंग, घटिया राइटिंग के साथ एक वाहियात वेब सीरीज हमारे सामने आती है। इसकी अगर परफॉर्मेंस की बात करूं तो यार वो Adah Sharma की तुम एक्सप्रेशन देख लो ना यार, तुम मतलब तुम्हारा खुद मन करेगा यार कि यार बस यार इस मतलब अपने आप को ही गोली मार लें यार, ऐसा मन करेगा तुम्हारा। वो इतने इतने नकली से एक्सप्रेशन यार, क्या सोचकर तुम वहां पर वो एक इंसान अगर कैमरा लेकर आ रहे हो तो कुछ तो एक्सप्रेशन कर लो यार, कुछ क्या मतलब फ्री में काम कर रहे हो, फ्री में भी काम कर रहे हो तो दिल से तो अपने काम को तो इज्जत दे लो यार, क्या थोड़ा बहुत तो कर लो यार, उसको सीरियस करो उस चीज को। और सच में तुम्हें लगता है कि ऐसे घटिया जो सेक्स के जोक हैं वो तुम लाओगे, लोगों के सामने बोलोगे और उसको बहुत ज्यादा हंसी आ जाएगी सुनकर, <laughs> तुम्हारी क्या सोच है? और ये इसका क्या मतलब है? एक लड़का एक लड़की को अपने घर पे लेके आता है ताकि उसको अपने घर में जो एक एक रूम है उसको किराए पे दे सके और उसके साथ रात को मतलब वो सब चीजें वो कर लेता है, सब चीजें कर लेता है। उस बात उसके बाद उसके माता पिता को, उस लड़के के माता पिता को अपने लड़के पर गर्व होता है कि उसने सब चीजें कर ली है एक पराई औरत के साथ। क्या मतलब इस पर्टिकुलर सीन का क्या मतलब है? तुम क्या समझाना चाहते हो कि एक बहुत बड़े तोप का काम कर लिया उसने, कि हाँ बहुत महान काम कर लिया, कि ये सब चीजें थी, हमें ये सब चीजें करनी चाहिए थी, मतलब यार। और जो इसके अंदर ट्रांसजेंडर का जो मुद्दा इन्होंने उठाया कि हाँ एक हम ये ट्रांसजेंडर का मुद्दा उठाएंगे, हम इनका एक सिंपैथी कार्ड यहाँ पर एक बेशक एक सिंपैथी कार्ड ही लगा मुझे इसके अंदर, कुछ भी इसमें सीरियस नहीं। मतलब इन्होंने जो एक ट्रांसजेंडर का जो इन्होंने मुद्दा उठाया पूरी सीरीज के अंदर कहीं पर भी मुझे नहीं लगा कि एक सीरियस मुद्दे को ये उठाकर लोगों के सामने पेश करना चाहते हैं, कहीं से भी नहीं लगा। एक बहुत घटिया एंडिंग के साथ ये सीरीज खत्म होती है। हर एक कलाकार के फेस पर से एक्सप्रेशन गायब थे, घटिया कॉमेडी थी। उसके अंदर कॉमेडी में क्या था कि हाँ एक लड़का है, एक लड़की बनी है, मतलब वो जिसने सेक्स चेंज करवाया है, अब उसकी जो लड़की है उसके प्राइवेट पार्ट्स को लेकर तुम कॉमेडी कर रहे हो, लोगों को हंसी आएगी, आगे पीछे का ऊपर नीचे का सब सेम है, ऐसी ऐसी तुम वाहियात बातें करोगे और उससे लोगों को हंसी आ जाएगी। <laughs> नहीं आती यार, सच में नहीं आती। इरिटेशन होती है, गुस्सा आता है कि हम दो घंटे ऐसी घटिया सीरीज के ऊपर अपना टाइम खराब कर रहे हैं। एटलीस्ट तुम लोगों ने एक नया कॉन्सेप्ट खोजा, अच्छी बात है, लेकिन उसके ऊपर सही ढंग से काम कर लेते, अपनी घटिया मानसिकता उससे दूर रखते, एक लाइट कॉमेडी के साथ एक अच्छे वे से एक अच्छा मैसेज समाज के अंदर रखते, एक वेब सीरीज के अंदर लाते। नहीं, तुम्हें वो चीजें करनी नहीं है, क्योंकि मुझे नहीं लगता यार तुम क्या सोच लेके बैठे हो, क्या तुम बताना चाहते हो लोगों को, क्या तुमने पढ़ा है, तुम किससे किस बात से क्या बातें करते हो, कैसे कैसे इंसानों के तुम बैठते हो। मुझे तो लगता है कि यार तुम लोगों को सच में एक दिमागी डॉक्टर की जरूरत है जो तुम्हारे दिमाग का इलाज कराए और तुम्हें बताए कि तुम्हें लोगों के सामने क्या रिप्रेजेंट करना चाहिए। सीरियसली तुम जाओ, तुम कुछ छुट्टियां लो, तुम डॉक्टर के पास जाओ, उनसे पूछो, कंसल्ट करो। इसके मेकर्स को सच में इसी चीज की जरूरत है। मेरी तरफ से इस वाहियात सीरीज को अच्छा कॉन्सेप्ट, एक नया कॉन्सेप्ट के लिए तो मैं एक ही नंबर दूंगा, बाकी टोटली यार वेस्ट है, बिल्कुल वेस्ट है। मुझे गुस्सा बहुत आ रहा है, बहुत मुश्किल से कंट्रोल कर रहा हूं। तो एट the and यही कहूंगा कि वन आउट ऑफ टेन स्टार। अगर किसी ने देख रखी है, अगर कैसी लगी तो मुझे बता देना, अच्छी लगी हो तो बेशक बता देना। मुझे नहीं लगता कि इतनी अच्छी तुम्हें लगेगी क्योंकि बहुत ज्यादा बोरिंग सीरीज है। और अगर जिन्होंने नहीं देखी तो तुम इसका सिर्फ और सिर्फ ट्रेलर देख लो, जिसमें अगर तुम्हें हंसी आएगी तो बहुत अच्छी चीज है, वरना तो मुझे नहीं लगता कि इस वेब सीरीज में तुम्हें कहीं पर भी हंसी आएगी। तो बस मत देखना यार, दूर रहो ऐसी चीजों से। अच्छी अच्छी चीजें और भी हैं, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, बहुत सी अच्छी अच्छी चीजें हैं आपको वेब सीरीज पे देखने को मिल जाएंगी यार। इवन आप यूट्यूब पर किसी अच्छे यूट्यूबर का चैनल भी देख लोगे, उसमें तुम्हें हंसी आ जाएगी। इस सीरीज के अंदर तो बिल्कुल भी नहीं आने वाली। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
先を照らすネオン。